Welcome to Focus Power. तो आज की जो जॉब अपडेट है वो है यूके ट्रिपल एस सी की तरफ से। उत्तराखंड में आईटीआई की इंस्ट्रक्टर की वैकेंसीज का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा। तो ये आप देख पा रहे होंगे सोलह फरवरी का यहाँ पे डेट मेंशन है। सोलह फरवरी में आज की ही डेट में ये नोटिफिकेशन आउट किया गया है। विज्ञापन प्रकाशन की तिथि सोलह फरवरी। अप्लाई इसके स्टार्ट होने वाले हैं पच्चीस फरवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट होने वाले हैं। सोलह मार्च इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और जो एग्जामिनेशन का टेंटेटिव शेड्यूल है वो जून 2024 के लिए बताया गया है। रिटर्न एग्जाम जो इसका होगा जून महीने में होने वाला है। और संशोधन के लिए 20 मार्च से 22 मार्च तक का इसमें समय दिया है। तो कौन कौन सी ट्रेड के लिए वैकेंसीज निकाली गई है तो वो सब डिस्कस करते हैं। और इसमें जो आप देख पा रहे होंगे डिग्री डिप्लोमा और आईटीआई का क्या अलग अलग पोस्ट कर रखी है। आगे आप देखेंगे काफ़ी जो अलग अलग ट्रेड हैं, मोटर मैकेनिक जैसी ट्रेड है, उसमें केवल डिग्री डिप्लोमा वालों के लिए ही दे रखी है, आईटीआई वालों के लिए कोई पोस्ट नहीं दे रखी है। दो सब डिस्कस करेंगे इसमें आगे क्या होने वाला है। और यूके त्रिप यूके ट्रिपल एस सी को इसके बारे में अलग से ज्ञापन सौंपा जाएगा कि इसमें जो आरक्षण दिया गया है डिग्री डिप्लोमा वाले को पूरा पर्टिकल एक पर्टिकुलर एक ट्रेड के लिए ही क्यों दिया गया है। तो जैसे आप ये आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे विद्युत कर में, विद्युत कर में डिग्री डिप्लोमा की अलग वैकेंसी है, अट्ठाईस पोस्ट अट्ठाईस पोस्ट रखी गई है। आईटीआई कैंडिडेट के लिए फोर्टी सेवन पोस्ट रखी गई है। इसे इसी तरीके से आप आगे दे, आगे देखोगे तो जो कुछ कुछ ट्रेड हैं उनमें सिर्फ डिग्री डिप्लोमा वालों को अलॉट करी गई है वैकेंसी। तो ये आप ये इसमें पॉइंट रहने वाला है। तो आगे अभी देखते हैं पहले इसमें कितनी कितनी वैकेंसीज आई हैं कौन कौन सी ट्रेड के लिए। तो सबसे पहले आप विद्युत कार के लिए देंगे। पहली टेबल जो है ये डिग्री डिप्लोमा के लिए टोटल अट्ठाईस पोस्ट इसमें निकाली गई है। बाकी एस सी एस टी के अकॉर्डिंग आप अपना देख सकते हैं। आईटीआई के लिए फोर्टी सेवन पोस्ट है टोटल इलेक्ट्रिशियन। और क्वालिफिकेशन इसमें क्या रहने वाली है, सभी की लगभग सेम रहने वाली है। डिग्री डिप्लोमा के लिए आपके पास डिग्री डिप्लोमा के साथ अगर बीटेक है तो आपका एक साल का एक्सपीरियंस होगा, डिप्लोमा है तो दो साल का एक्सपीरियंस, और अगर आप आईटीआई से फॉर्म फिल करेंगे तो तीन साल का एक्सपीरियंस आपका आईटीआई के साथ होना चाहिए। और सीआईटीएस इसमें कंपलसरी मांगा गया है। और एज जो क्राइटेरिया है इक्कीस से बयालीस साल तक होने वाली है। एज का जो क्राइटेरिया काउंट होगा वो हम आगे डिस्कस करेंगे। ये आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन देख पा रहे होंगे क्या क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई है। तो फीटर में इसमें चालीस पोस्ट है डिग्री डिप्लोमा वालों के लिए, आईटीआई वालों के लिए तीस पोस्ट निकाली गई है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो ट्रेड है इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में डिग्री डिप्लोमा की बाईस है, आईटीआई की अट्ठारह पोस्ट निकाली गई है। वेल्डर में डिग्री डिप्लोमा की उन्नीस पोस्ट है और आईटीआई वालों के लिए नौ पोस्ट निकाली गई है। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में टोटल चौबीस पोस्ट है। मैथमेटिक्स में टोटल अट्ठारह पोस्ट है।
ड्राफ्टमैन सिविल में टोटल सात पोस्ट है, जिसमें कि डिप्लोमा वालों के लिए सात पोस्ट और आईटीआई के लिए छः पोस्ट इसमें निकाली गई है। Fashion design and technology degree diploma वालों के लिए छः पोस्ट है और आईटीआई वालों के लिए सात पोस्ट निकाली गई है, जिनकी बेसिक क्वालिफिकेशन आईटीआई रहने वाली, आईटीआई और अप्रेंटिसशिप के बेस पे जो बनने वाले हैं। मशीनिस्ट के लिए डिप्लोमा में तेरह पोस्ट निकाली गई है। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मशीनिस्ट की जो ट्रेड है इसमें केवल डिप्लोमा वालों को ही दिया गया है, आईटीआई वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे भी देख पा रहे होंगे क्वालिफिकेशन में या तो आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए ए आई सी टी ई का, या फिर आपके पास कोई टेक्निकल डिग्री होनी चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर, कर सकते हैं। और सी I T S प्रमाण पत्र इसमें मांगा गया है। इसमें I T I वाले कहीं भी अप्लाई नहीं कर सकते। तो जैसे मशीनिस्ट हो गया, मशीनिस्ट से जिसने I T I करी है वो अप्लाई नहीं कर सकता है। ठीक इसी तरीके से आप स्विंग टेक्नोलॉजी का देख पा रहे होंगे, इसमें तेरह पोस्ट दी गई हैं, इसमें भी केवल डिप्लोमा वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा मोटर मैकेनिक की ट्रेड है जिसमें दस पोस्ट है, इसमें केवल डिग्री डिप्लोमा के लिए ही वैकेंसीज निकाली गई है, दस पोस्ट निकाली गई है टोटल। तो इनको अगर आप फाइव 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 पोस्ट में डिवाइड कर सकते थे, डिग्री डिप्लोमा के लिए पाँच और पाँच पोस्ट आईटीआई वालों के लिए दे सकते थे। तो इन्होंने कुछ कुछ ट्रेड के साथ नाइंसाफी करी है यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा। आगे इसमें किस तरीके से संशोधन होगा उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। अनुदेशक के लिए information and technology degree diploma के लिए दो है और नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट और जो एन टी सी सर्टिफिकेट वाले हैं उनके लिए छः। इतनी छोटी वैकेंसीज में भी इसमें पार्टीशन किया गया है, लेकिन कुछ ट्रेड में नहीं किया गया है। कॉस्मेटोलॉजी में डिग्री डिप्लोमा में चार पोस्ट है, आईटीआई में चार, आईटीआई वालों के लिए भी चार पोस्ट निकाली गई है। स्टेनोग्राफर डिग्री डिप्लोमा वाले हैं तो छः अप्लाई कर सकते हैं, इसमें आईटीआई वालों के लिए नहीं दिया गया है। अनुदेशक टर्नर, इसमें डिग्री डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, अनुदेशक टर्नर में छः पोस्ट दी गई है। टर्नर में भी टर्नर में भी आईटीआई वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अनुदेशक are and ए सी में डिप्लोमा वाले की चार पोस्ट है और आईटीआई वाले की एक पोस्ट है। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं कौन कौन सी ट्रेड की वैकेंसीज आई हैं। ड्राफ्ट्समैन मैकेनिक की डिग्री डिप्लोमा और आईटीआई वाले दोनों तरीके से हैं, नंबर ऑफ पोस्ट काफ़ी कम है। और इसके अलावा प्लम्बर के लिए भी तीन पोस्ट निकाली गई हैं जो कि डिप्लोमा वालों के लिए ही दी गई है। कंप्यूटर ऑपरेटर कोपा के लिए आईटीआई वाले अप्लाई कर पाएंगे, जिनके पास कोपा से आईटीआई है वो अप्लाई कर पाएंगे, दो पोस्ट दी गई है। मैकेनिक ऑटो बॉडी, इसमें डिग्री डिप्लोमा दोनों पार्टीशन किया गया है एक एक पोस्ट के लिए। इसी तरीके से मैकेनिक ऑटो बॉडी रिपेयर के लिए भी डिग्री डिप्लोमा में एक एक पोस्ट है। मैकेनिक कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स अप्लायंसेस में भी एक एक पोस्ट दिए गए हैं। तो इस तरीके से इसका पार्टीशन किया गया है। और पेंटर जनरल की वैकेंसीज निकाली गई, दो पोस्ट है। कारपेंटर में एक पोस्ट है, ड्रेस मेकिंग में एक पोस्ट है, सर्वेयर में एक पोस्ट है।
तो इस तरीके से इसमें रहने वाला है। और आपका जो लिखित परीक्षा का जो सिलेबस रहने वाला है, वो किस तरीके से पेपर आएगा? सौ नंबर का पेपर आएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का दो घंटे का पेपर होगा, जिसमें से सत्तर अंक के आपका ट्रेड से संबंधित हो गए, जो कि एनसीवीटी के वेबसाइट पे आपको आपका सिलेबस मिल जाएगा, आईटीआई बेस पे सिलेबस मिल जाएगा। और तीस नंबर जो होने वाला है, वो दस नंबर सामान्य ज्ञान, दस नंबर का कंप्यूटर होने वाला है, दस नंबर का हिंदी होना है, तीस वाला, इस तरीके से आपका एग्ज़ाम पैटर्न होने वाला है। और जो तीस नंबर का उसका डिटेल सिलेबस भी इसी नोटिफिकेशन में नीचे दिया गया है। अब एग्ज़ाम फ़ीस कितनी रहने वाली है इसकी, एज क्राइटेरिया कब काउंट होने वाला है, वो सब डिस्कस करते हैं। तो जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है नोटिफिकेशन के, वो इसमें डिस्कस करते हैं। तो जनरल कैटेगरी के लिए और ओबीसी के लिए तीन सौ फीस है, एस सी एस टी के लिए डेढ़ सौ है और दिव्यांग के लिए डेढ़ सौ है। अनाथ अनाथ के लिए कोई भी फीस इसमें नहीं रखी गई है, फीस माफ रखा, फीस से एग्जेम्प्ट किया गया है। इसके अलावा जो एज क्राइटेरिया काउंट होगा वो एक जुलाई 2023 को एज काउंट होने वाला है। और जो डिटेल सिलेबस है, जो तीस क्वेश्चन का डिटेल सिलेबस है, वो कौन कौन से टॉपिक से आने वाला है, तो ये आप देख पा रहे होंगे। सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर और हिंदी का बताया गया कौन कौन से टॉपिक से इसके क्वेश्चन आने वाले हैं। तो ये था UTTARAKHAND ITI Instructor का नोटिफिकेशन। तो आज के लिए इतना ही। इसी तरह की जॉब अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद। जय हिंद।